सारे सब्जेक्ट हम जीरो था। या अड़ाया जब मेरे पापा खुद नु कहा करता, मिला बोला तेरी बेबे पढ़ा है तू भी पढ़ ले, तेरे तो एक घंटा कौन बैठा जा किताबा ऊपर।
अच्छा अच्छा।
और आज के दिन मैं ना मैंने खुद की बताऊं, मैंने बीस घंटे ना एक डेस्क ऊपर काटोड़े।
ऐसा तो हो ही नहीं सकता, यहाँ समझ में ना आए।
नाइट क्लास हमने शुरुआत की है तो नाइट क्लास और कहीं नहीं लगती। इस एकेडमी से बच्चा जब जुड़ता है तो उसको विश्वास है कि भी मैं जब टारगेट बैच में जाऊंगा आराम से सिलेक्शन होगा।
खुद की नौकरी छोड़ के दूसरा नौकरी लगाना है।
पचास नहीं है, ये देखोगे ना आप, इसको ढंग से देखोगे, ये एक सौ बाईस तो आर्मी क्लर्क में लगे थे, ये hisar भर्ती का है जो एक सौ बाईस सिलेक्शन है।
अच्छा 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 अच्छा।
फीलिंग लेने से कभी भी आर्मी में नहीं जा सकता। शिक्षक दिवस पे हमने, अ, प्ले स्टोर पर इम्पैक्ट अकेडमी की ऐप लॉन्च करेंगे, उसमें सभी टाइप की गवर्नमेंट जॉब की बच्चा तैयारी कर सकता है। उसमें army, air force, navy, S S C G D, H S S C के कोर्स अभी लॉन्च करेंगे स्टार्टिंग में हम।
जब तक जिएंगे तब तक आर्मी का सपना लेके। सक्सेस का कोई शॉर्टकट नहीं होता मेरे भाई। भारत माता की वंदे।
राम राम जी, मैं खुशबू jhalko jhunjhunu पर थारो बहुत बहुत स्वागत है। आज की अपनी कवरेज की बात कर लें तो सेना की जो तैयारी कर रहे हैं बाके लिए बहुत खास वीडियो है यो। सेना के अंदर कहीं से जावे ही, कहीं बाको फिजिकल हुआ है, कहीं मेडिकल हुआ है, कहीं बाने तैयारी करवाई जा है, कहीं बाकी रनिंग हुआ है। तो आज आप इम्पैक्ट एकेडमी है बी के अंदर पहुंच गए हाँ, जो अड्डा का संस्थापक ही, जो ओनर ही, बाऊ आप बातचीत करांगा। झुंझुनू के अंदर फौजी काफ़ी सारा लागे ही और काफ़ी सारा बच्चा ही बम आज भी जुनून है फौज में जान को। तो रिक्वेस्ट है पहली तो सौ की वीडियो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि हर माता पिता और हर ई बच्चा तक पहुंचा कि वह जो फौज की तैयारी करना चाहे ही वह आके आरामो आपकी तैयारी कर सकें। पढ़ाई है बा कसिक चल रहा है?
पढ़ाई एक नंबर की चल रही है, जम्मा गच।
अच्छा।
हाँ।
<laughs> बिल्कुल काचा काट रखे हैं
जम्मा काचा काट रहा है, टेस्ट में अपनी पहली पोजीशन आ रही है।
अभी फिजिकल बहुत हो गो
हाँ, फिजिकल हो लिया, मेडिकल भी हो लिया।
अब तो टेस्ट बच रही है शायद।
हाँ, टेस्ट बच रहा।
हम्म, तो टेस्ट की कसी की तैयारी चल रही है? क्योंकि कई बार यहाँ है कि आपा सारो कर ले हाँ कवर और पाछा एंड में आके कठे ना कठे रुक जावा। हाँ
ना, इसी गाड़ी कौन जी सही है, बढ़िया तैयारी है, जम्मा एक नंबर की।
मतलब बढ़िया चल रहा है।
सर खूब मेहनत करवावा है, तड़के नौ बजे लगावा है।
रात ने क्लास लगी थारी?
हाँ, रात में भी लग गया कर।
हाँ, कितनी बजे हो कितनी बजे तक?
नौ बजे तो एक बजे हो होना है, तीन बजे हो होना नो है, मतलब चौबीस घंटा में सोलह सत्रह घंटा अकेडमी में पढ़ा हुआ है हमने।
अभी थे फिलहाल अड़ी क्या की तैयारी कर रहे हो?
Army nursing.
तो पढ़ाई पढ़ुई है बाकी कितनी सीख के चल रहा है?
बहुत बढ़िया, एक नंबर चल रही है, खाचे कट रहे हैं।
एक नंबर चल रहा है। <laughs> और कितने मतलब क्या है जा रनिंग कराना है कैसे के लेके जाही और कितनी के पढ़ाई के चल है, के है शेड्यूल के है?
यहाँ का पढ़ाई का, यहाँ का पढ़ाई का बढ़िया शेड्यूल है।
हाँ।
सुबह नौ बजे से बारह बजे तक क्लास चलती है और बारह बजे के बाद में दो तीन घंटे रेस्ट होता है खाने पीने का, और फिर तीन बजे से शाम छः बजे तक क्लास चल रही है।
अच्छा। अभी आर्मी की तैयारी कर रहे हो तो क्या बच रहे हो?
हाँ जी, अभी सिर्फ मात्र एक रिटन टेस्ट बच रहा है, मैजिकल और मेडिकल और फिजिकल तो हम फिट हो चुके हैं।
तो पढ़ाई में कितनों के हो और कितनों को बाकी बचे?
पढ़ाई में वैसे तो लगभग पूरा सिलेबस हो चुका है एक बार तो, और दो बार और रिवाइज हो जाएगा यहाँ तो दो महीने।
हम्म। तो कुल मिला के मतलब कि पक्का कंफर्म है?
पक्का कन्फर्म सौ परसेंट।
अभी क्या पढ़ाई चल रही है अभी फिलहाल क्या पढ़ रहे थे?
अभी मैथ का।
मैथ है तो मैथ समझ में आ जाए?
हम्म। हाँ बिल्कुल जी, एकदम बढ़िया समझ में आ रही है।
कड़े ना कड़े मैथ को नाम आवा तो छोरा दूर भागी।
ना ना, दूर भागना कोई दिक्कत को नहीं, बढ़िया पढ़ा रहे हैं।
कड़े आ रहे हो?
झुंझुनू जिला भुवाना तहसील से।
बुआना अठे इतनी दूर पढ़ना आ रहे हो इम्पैक्ट तो इम्पैक्ट डल रहे हो भी है क्या कुछ?
हाँ बढ़िया तैयारी चल रही है, प्रभाव बढ़िया पड़ रहा है, सिलेक्शन हो जागो।
कैसे चल रही है पढ़ाई? तो इतनी तैयारी है कि हाँ पा कर सका?
हाँ, सर के ऊपर भरोसा, सर आप करवा देंगे हमारी तैयारी।
अच्छा अच्छा, सर के ऊपर तो है पर खुद के ऊपर भी होना चाहिए ना।
खुद के ऊपर भी जब सर कराने लग रहे थे।
मतलब बढ़िया चल है बिल्कुल, पूरा कंफर्म है कि हाँ लग जाऊंगा फौजी बन जाऊंगा।
हाँ, बढ़िया चलाई सर। हाँ, पूरा कन्फर्म है, अब की बार हासिल करनी है जीत।
पढ़ाई पढ़ाई
एकदम ओके जी। मैं ऑन ग्राउंड फिट हूँ, अब मेरा पेपर पेपर बचा है।
कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं रहेगा कि भाई पेपर में छूट जाए।
अच्छा, थाने कोई कुछ भी पूछ ले बस उठा के दे दोगा।
मतलब किसी किसी चीज, हाँ जी, किसी चीज़ का मतलब तैयारी बहुत अच्छे प्रॉपर तरीके से करवा रहे हैं। और एक शेड्यूल भी जिस तरह जी मेरा पहले की बताऊं मैं, दसवीं में मैथ बहुत वीक था।
अच्छा,
दसवीं पाछे एक ऐसा काम कर लिया था, मैं भाई तो गिनतियां के परहेज हो गए हैं, मतलब ग्यारहवीं बाद दसवीं पाछे गिनती नहीं देखांगे, मैथ वाली चीज़ नहीं पढ़ाएं कदे भी।
बस बिना ना कहे ठा दो।
हाँ हाँ, एक पासे रख दो, मतलब मैथ को इस साइड रख दो, आप ही मैथ छोड़ के ना और सारी चीज़ पढ़ाएंगे।
अच्छा,
लेकिन उरे तो जिस दिन आया हूँ उस दिन तो थोड़ा हौसला हो रहा जी यार।
कब आ रहे हो थेड़े?
मैं यहाँ मसूदपुर गांव से जी।
कितना के महीना होगा?
मेरे को तो जी अभी पच्चीस तीस दिन हुए, मतलब एक महीने के करीब हुआ।
तो 25 दिन से एक महीना में मतलब थाने इतना बढ़िया रिजल्ट दिखेगो।
हाँ जी, हाँ, मतलब फुल फुल रिजल्ट है जी और फुल कॉन्फिडेंस है जी।
तो अ, काफी सारा बच्चा ही बे तैयारी कर रहे भी ही काफी ही बे एक कोरोना काल की वजह मतलब रह भी गा तो बन के कहना चाहो कि भाई इम्पैक्ट है को कितनों के इम्पैक्ट डला है?
भाई इम्पैक्ट का इतना इम्पैक्ट डला है कि मान ले कल कोरोना काल भी आ जाए, हर आपने घर ना जाइए सेल्फ स्टडी करनी पड़ जाना है, तो उनका अगर ऑनलाइन पे इतना बढ़िया कौन समझ है, लेकिन अगर आप आड़ की ऑनलाइन लोगे ना तो उसमें आपने नू लगा घर पर का भाई मैं है ना मतलब कर दूंगा, क्रैक कर दूंगा, और भाई घर नहीं बैठे एक प्रकार से और घर में बैठे आदमी नू लगा मैं अकेडमी बैठ के पढ़ूँ।
अपना घर खाई भाई इतनी मेहनत करके अपना अड़े तक भेजी ही तो पाँच हजार दस हजार पचास हजार जितना भी लगाई बाको पूरो स्वाद मतलब पूरो मजो आ रहा है कि हाँ आपा पहुंच कहाँ जड़ी अपना पहुंच लो।
हाँ एक बात और है, जिस तरह मान ले घर का नहीं इतने रुपये लगा के आप यार भेज दिए, ठीक है, और मान ले एक मौसर भी भगवान की करनी भी ना हो इसी यार कोटा पर रह जा, तो आपकी लाइफ में ना इस, इस खातर आपने खुद ने कौन कहेगा कि भाई क्या ना मैं रह गया, उसके भीतर ला खुद गवाही नहीं देगा कि भाई मैंने कि मैं सीख क्या मेरी लाइफ में, हर कल ना आगे जो मान ले कोई पेपर देगा ना तो वो भी उसने क्रैक कर सका है, इतनी उसके भीतर ही मतलब मान ले कल एक दो परसेंट तो रह जा तो भी मान ले वो फिर है ना मतलब ऐसा बन जा कि भाई मैं कर सकूँ, मैं कर सकूँ, भीतर ला कॉन्फिडेंस आंदा जागा।
अंत में क्या बोलना चाहो?
अंत में बस मैंने बोलना चाहूँगा इम्पैक्ट है तो मुमकिन है, और जितने भी आपके दर्शक देखे हैं सारे भाई है तो मैंने कहूँगा भाई पहले तो jhalko jhunjhunu ने लाइक शेयर सब्सक्राइब करियो है, और भाई अगर किसी भाई ने नु भाई के ना मैंने स्टडी वास्तव में करनी भाई वह पढ़ना है लाइफ में, तो एक बार इस इम्पैक्ट अकेडमी में आके जरूर देखियो भाई कैसी पढ़ाई चल रही है। अगर तारा नहीं समझ आता वह बात अलग है, बाकी मैंने मेरा अद्धा बात धर के मैंने कहूँ जिन्हें कहा अगर दिल कि भाई इम्पैक्ट है तो मुमकिन है।
जो नाम देख रहे होते इम्पैक्ट एकेडमी आर्मी और एक नीचे थे नाम देख रहे होगा निःशुल्क बैच शुरू। तो इ पर आपा खास कवरेज करांगा कि जो निःशुल्क है कहीं पढ़ाई कराई जाए जो का ओनर ही बहु आपा बातचीत करांगा। और अभी आपा जोगिंदर सर के पास पहुंच गया हाँ जो एकेडमी है बिगा संस्थापक से तो हम आपा बातचीत करांगा। राम राम जी।
राम राम जी, राम राम।
सर पहले तो मैं यो सवाल करना चाहूँगी जो इम्पैक्ट एकेडमी जो नाम निकालो है थे यो इम्पैक्ट नाम क्या निकालो मतलब यो कुछ आकर्षित करने वालो नाम है इम्पैक्ट।
देखो मैडम, इम्पैक्ट का मतलब होता है प्रभाव। हम चाहते हैं कि बच्चे के ऊपर उसका प्रभाव पड़े जो हम सिखाते हैं और जो संस्कार यहाँ पर देते हैं, शिक्षा के साथ साथ हम संस्कार भी देते हैं बच्चों को।
हम्म, हम्म। जी।
तो इम्पैक्ट का मतलब ही प्रभाव है, तो प्रभाव बच्चों के ऊपर पड़ता है।
जो चंद्रशेखर आजाद की फोटो लगाई है इसके पीछे मतलब के है मतलब इतनो
जी। देखो क्या होता है कि जैसे डिफेंस सेक्टर में देखा जाए तो एक जुनून सवार होता है बच्चों के ऊपर कि भी मुझे डिफेंस में जाना है, देश के लिए कुछ करना है। और आज़ाद जी ने देश के लिए बहुत कुछ किया है, हमें पता है, सबको पता, पूरे दुनिया को पता कि उन्होंने बोला भाई आज़ाद है, आज़ाद थे, आज़ाद रहेंगे। तो बच्चों को भी हम बिल्कुल अच्छे तरीके से मोटिवेट करते हैं। इससे ये हमारे ब्रांड एम्बेसडर हैं इम्पैक्ट अकेडमी के, तो इनको देख देख के बच्चे मोटिवेट होते हैं। 2009 में हमने इम्पैक्ट क्लासेस के नाम से इसकी शुरुआत की थी।
नाम
उस समय हम IIT, JEE, MSc entrance, BSc agriculture इनके ऊपर हम फोकस रखते थे। उसके बाद हमने 7 जुलाई 2015 को इसका नाम इम्पैक्ट एकेडमी रखा। उसमें हम गवर्नमेंट जॉब में इसे लेके आए इसको, और गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड जितनी भी तैयारियां होती हैं, चाहे वो आर्मी हो, चाहे एसएससी हो, चाहे एसएसएससी हो, चाहे एचटेट हो, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामों की हमने स्टार्ट की है इसकी तैयारी।
खुद की नौकरी छोड़ के दूसरा नौकरी लगाना है।
नहीं देखो, ऐसा कुछ नहीं है कि देखो हम कोशिश यही रही है कि भाई देश के लिए कुछ करेंगे और तभी देश आगे बढ़ेगा। क्योंकि यदि हम गवर्नमेंट जॉब में होते तो हमें कोई नहीं जानता, नौ बजे की ड्यूटी करते, पाँच बजे वापस आते तो कोई नहीं जानता। तो इसमें क्या है कि एक समाज सेवा भी हो जाती है, निःशुल्क हम पढ़ाते हैं, जैसे आर्मी के बैचेज होते हैं उसमें हम आफ्टर सिलेक्शन ही बच्चों से फीस लेते हैं।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए हम सोचा भी कुछ ना समाज के लिए कुछ किया जाए।
कि कया बच्चा ने कितनी तो बाकी उम्र होनी चाहिए बच्चा की, कितनी हाइट होनी चाहिए, के के बाकी पढ़ाई होनी चाहिए। और जै थे निःशुल्क को नाम लिया है तो निःशुल्क कया पढ़ाओ।
जैसे आर्मी में क्या होता है कि आफ्टर सिलेक्शन हम फीस लेते हैं, टारगेट बैचेज यहाँ से चलते हैं।
हम्म।
जैसे बच्चा फिजिकल और मेडिकल करके हमारे पास आता है तो बच्चे से हम आफ्टर सिलेक्शन ही फीस लेते हैं, क्योंकि उसमें क्या है कि हर एक गरीब बच्चा भी यहाँ पे आ सकता है, क्योंकि आर्मी में वही बच्चा जाता है जो खेती से जुड़ा हुआ होता है, किसान के बच्चे ही आर्मी में जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल जमीन जुड़े हुआ है।
ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि उसमें कभी भी आप देखोगे ना, जैसे कोई भी अमीर घराने का कभी भी आर्मी में नहीं जाएगा। और आजकल पता ही आपको एक एक ही बच्चा है घर में, तो कोई नहीं चाहता कि भी हम बच्चे को अपने बॉर्डर पे भेजें।
बिल्कुल नहीं।
इस एकेडमी से बच्चा जब जुड़ता है तो उसको विश्वास है कि भी मैं जब टारगेट बैच में जाऊंगा तो मेरा सिलेक्शन मतलब मुश्किल नहीं है, आराम से सिलेक्शन होगा। यहाँ से जो बच्चा आता है हमारे पास, राजस्थान से बच्चा आता है, पंजाब से बच्चा आता है, हरियाणा तो कंप्लीट ही हम कवर करते हैं, मध्य प्रदेश से बच्चा आता है, बिहार से बच्चा आता है, उत्तराखंड से बच्चा आता है, यूपी से बच्चा रहता है, मतलब कम से कम छः सात स्टेटों को हम कवर करते हैं यहाँ पर।
जो बच्चों है, बच्चा की कितनी हाइट होनी चाहिए और पढ़ाई पढ़ाई कितनी होनी चाहिए? मतलब कोई बच्चा एक बार टेंथ के बाद में आ जाए, कोई बारहवीं के बाद में कोई दसवीं के बाद में आवे तो।
जैसे क्या होता है कि एस एस सी जी डी में साढ़े सत्रह के बाद बच्चा चला जाता है वहाँ पर, और उसके बाद क्या रहता है कि भी जब बच्चा टेंथ करता है तो वह S S C G D इसमें सॉरी आर्मी जी डी में और ट्रेडमैन में जा सकता है। प्लस टू के बाद एयरफोर्स में भी जा सकता है। हरियाणा के बहुत सारे एग्जाम निकलते हैं, ऐसे राजस्थान में भी आपको पता ही भी बहुत सारे एग्जाम निकलते हैं जो प्लस टू के बाद होते हैं, ठीक है। बेल्ट की नौकरी में तो टेंथ की ही मांगते हैं मोस्टली। जैसे आर्मी में क्लर्क में प्लस टू के बाद जा सकता है, टेक्निकल में बच्चा नॉन मेडिकल वाला प्लस टू के बाद जा सकता है, नर्सिंग असिस्टेंट में मेडिकल वाला बच्चा प्लस टू के बाद जा सकता है। इनकी रहती है इक्कीस साल तक और तेईस साल तक अपना क्लर्क वगैरह भी जा सकता है बच्चा। मोस्टली पाँच सात पाँच आठ की हाइट में चलता है, मगर क्लर्क में पाँच पाँच भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। टेंथ के बाद बच्चा सिर्फ आर्मी जीडी में और ट्रेडमैन में जाता है, ठीक है।
जी।
और जैसे प्लस टू के बाद मैथ होना चाहिए, क्लर्क में भी जा सकता है नॉन मेडिकल वाला। और बहुत सारे स्कोप है, जैसे एसएससी जीडी है, एसएससी के थ्रू भी बहुत सारी वैकेंसी निकलती है। एसएससी में एमटीएस भी जा सकता है टेंथ के बाद बच्चा, उसमें हाइट वगैरह कोई मायने नहीं रखता क्योंकि वो बेल्ट की नौकरी नहीं होती, वो नॉर्मल रहती है। और बहुत सारे स्कोप है, जैसे ग्रेजुएशन के बाद भी बच्चा जा सकता है, जैसे सीजीएल में जा सकता है, सीपीओ में जा सकता है, बहुत सारी जॉबें हैं।
आर्मी की तैयारी करवाओ या नेवी एयरफोर्स, मतलब लगभग सारी ही करवाओ हो?
जैसे हम सभी कराते हैं, एयरफोर्स की भी कराते हैं, नेवी की भी कराते हैं, इसमें सारा रहता है। डिफेंस का अलग से, हमारी एयरफोर्स की अलग से विंग है, आर्मी की अलग से विंग है, और भी जैसे पटवारी की है, एसआई की है, एसएससी जीडी की है, कमांडो की है, इनकी अलग से विंग हमारी अलग अलग विंग हमने बना रखी है यहाँ पर।
हम्म, पर ज़्यादा थारो जो फोकस है वो आर्मी
नहीं, हमारा फोकस है गवर्नमेंट जॉब, चाहे वो आर्मी हो, चाहे किसी भी सेंटर की जॉब हो, ठीक है, चाहे वो टीचिंग लाइन में क्यों ना हो, जैसे एस टेट हो गया, सी टेट हो गया, इनमें सब के वी एस हो गया, सभी में रहता है हमारा।
गवर्नमेंट। और सर जहाँ बच्चा ही बच्चा को रनिंग को के टाइम हुआ है, पढ़ाई को के टाइम हुआ है, थोड़ा बच्चा मतलब बीच में भी घंटा दो घंटा देना पड़ी, नहानो है धोनो है, बच्चा रेस्ट भी करी, तो बाको के शेड्यूल चल रहा है कि बच्चा पढ़ाई भी कर सके, रनिंग भी कर सके और मतलब साथ साथ आपका सारा काम कर सके।
जैसे क्या रहता है, मॉर्निंग में हम बच्चों को चार बजे लेके जाते हैं ग्राउंड में या स्टेडियम में लेके जाते हैं, चार से लेके छः बजे तक दो घंटे उनकी रनिंग करते हैं।
हम्म। जी।
उसके बाद दोबारा नौ बजे आएंगे बच्चे, अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करके।
हम्म। रनिंग में के के चल?
रनिंग में ये रहता है, दौड़ का रहता है, पुशअप का रहता है और अपना बीम का रहता है, और मतलब जो भी अपना कोच संभालता है सारा। तो उसके बाद इवनिंग में भी जाते हैं, चार बजे बच्चे जाते हैं, चार से लेके छः बजे तक फिर उसमें रनिंग रहता है।
हम्म, हम्म,
दो भी लग जाते हैं, तीन भी लग जाते हैं, वो वर्किंग के ऊपर है भाई।
पेपर के नज़दीक है, पता चलता है कि बच्चे का अभी फिजिकल आ चुका है, तो उसमें टाइम ज़्यादा देना पड़ता है। दो टाइम रनिंग के लिए, उसके बाद फिर अकेडमी में बच्चा रहता है, तो टाइम क्लास लगाता है, दो टाइम उनको बुलाते हैं। और जो बच्चे रहते हैं जो जिनका फिजिकल फिट हो जाते हैं बच्चे, मेडिकल भी हो जाता है फिजिकल भी, उनकी नाइट क्लास भी रहती है, रात को बारह बारह एक एक बजे तक क्लास चलती रहती है।
कई बच्चा ही जय मान लो कि बाकी अंदर इतनो जुनून है कि वह ऐ लगी कि हाँ यो बच्चों तो पक्का सिलेक्शन हो जाएगा को, फिर भी को सिलेक्शन को नहीं हुआ है। कई बार यहाँ को भी हुआ है।
देखो वो क्या होता है कि देखो अकेले जुनून से कुछ काम नहीं चलेगा, बच्चे को मेहनत भी करनी पड़ेगी वहाँ पर। कई बार बच्चा की ये लगता है कि भी मैं लग जाऊँगा, जुनून हर कोई फीलिंग लेने से कभी भी आर्मी में नहीं जा सकता, उसके ऊपर प्रॉपर तरीके से काम करना पड़ेगा।
नहीं, वो यहाँ भी लगा कि हाँ यो लाग जाएगा और वो कठे ना कठे रह जाए है।
देखो दिखने से कभी नहीं होगा, दिखने से तो हर कोई जैसे हाइट में दिखता है, हो सकता है मेंटली प्रिपेयर्ड ना हो बच्चा, ठीक है, मेंटली प्रिपेयर्ड होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आर्मी की खास बात यही हो है होती है कि भी बच्चा विदाउट मतलब मेहनत के नहीं लग सकता बच्चा कभी भी। दूसरी बात यह कि इसमें जो बच्चा पढ़ेगा वही लगेगा।
तो अभी कोरोना काल की इतनी बड़ी बीमारी आई है कि पूरी दुनिया ने बहुत कुछ सिखा दिया और पूरी दुनिया की ज़िंदगी बदल दी। तो जो बच्चा हा बाकी उम्र हो रही ही, अब दो साल बाकी भैया निकल की दो साल में कोई कुछ भी को नहीं हो कि जाए एग्जाम लागणो या दौड़ होनो, आर्मी की कोई आर्मी क्या की भी भर्ती को निकली, तो ये दो साल ही आ दो साल में जो मान लो बाकी उम्र होगी तो फिर वह के आगे कर, कर सके।
आर्मी के अलावा बहुत सारी गवर्नमेंट जॉबें होती हैं, जैसे हम हरियाणा की बात करें तो अपने हरियाणा में बयालीस साल तक जा सकता है बच्चा। हाँ, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब में जैसे जनरल कैटेगरी का सत्ताईस साल तक जा सकता है, ठीक है, अदर कैटेगरी सत्ताईस से ऊपर रहता है, ठीक है।
केवल
रेलवे है, ठीक है, उसमें भी काफ़ी एज होती है, तीस तक बच्चा जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। राजस्थान में भी आपको पता भी एज काफ़ी होती है, तो वो बच्चा जा सकता है, क्योंकि आर्मी में तो क्या है कि इक्कीस और तेईस यही रहता है, उसके बाद और बहुत सारी सेंटर जॉब निकलती है, उसमें जा सकता है बच्चा, कोई दिक्कत ही नहीं है।
जी। कोचिंग तो बहुत सारी ही, बहुत सारा बच्चा तैयारी कर रहे हैं, तो इम्पैक्ट क्या कर रही है बाकी लिए?
देखो इम्पैक्ट अपना काम कर रही है, इम्पैक्ट का मतलब ही प्रभाव होता है, तो अपना प्रभाव जरूर छोड़ती है बच्चों के ऊपर। जैसे हम, हमारी खास बात यही है कि हम बच्चे को जब तक नहीं छोड़ते जब तक उसका एग्ज़ाम नहीं होता। जैसे नाइट क्लास हमने शुरुआत की है तो नाइट क्लास और कहीं नहीं लगती, एक दो घंटा पढ़ा देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। हम बारह घंटे कम से कम बच्चे को देते हैं और बारह घंटे यहाँ पर बच्चा पढ़ लेता तो उसको एक्स्ट्रा पढ़ने की कोई ज़रूरत ही नहीं होती।
लड़का ही आवी ही या लड़कियां भी आवी?
नहीं, लड़कियाँ आती हैं आर्मी में, जैसे अब तक दो भर्तियाँ हुई है, ठीक है, सी एम पी बोलते हैं हम जिसको हम, ठीक है, तो उसमें लड़कियाँ अब की बार हमारे पास तीन स्टेटों से आई थी, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान।
और सर इम्पैक्ट में कितना सिलेक्शन होगा?
यदि 2015 से जैसे हम गवर्नमेंट की तैयारी करवाना शुरू की हमने 2015 से अब तक इन छः सालों में हम देखा जाए तो वैसे तो मेनली चार साल ही मानूंगा मैं, क्योंकि दो साल तो बच्चों के कोरोना करके ख़राब हो गए हैं, टाइम बहुत ख़राब हुआ है।
बिल्कुल
चार सालों में अब तक तीन हज़ार प्लस सिलेक्शन अकेडमी दे चुकी है।
जी।
यदि देखा जाए तो आल हरियाणा में देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रेशो इम्पैक्ट का ही है।
कमो कम आकर हज़ार प्लस जो बच्चा हुई ही और सात सौ आठ सौ बच्चा ही बाको इम्पैक्ट चयन हो जाए।
हाँ बिल्कुल आराम, ये यदि आप एवरेज भी निकालोगे तो मतलब रहता है इतना, तो नॉर्मल है ये तो।
सर मैं इतना जुनून है कि बच्चों एक बार आगो तो वो बच्चों पक्का सिलेक्शन हो की जावेगो। कोरोना काल में पूरी ज़िंदगी बदल गई, सब घर बैठ का तो ऑनलाइन चल रहा है सब कुछ, तो ऑनलाइन के लिए इम्पैक्ट क्या कर रही है बच्चा के लिए?
देखो देखो ऑनलाइन के लिए हमने क्या किया है कि जैसे इम्पैक्ट एकेडमी हमारा यूट्यूब चैनल है, उसमें हम क्लासेस देते रहते हैं बच्चों को, इसमें सभी टाइप की तैयारी करवाते हैं हम। और स्पेशल आर्मी के लिए हमने impact defence academy YouTube channel बना रखा है।
अच्छा अच्छा।
और यदि कोई भी जैसे हरियाणा का बच्चा तैयारी करना चाहता है तो उसमें impact academy Haryana YouTube channel है हमारा।
अच्छा।
राजस्थान का कोई बच्चा जुड़ना चाहता है तो उसके लिए हमने इम्पैक्ट एकेडमी राजस्थान के नाम से चैनल बनाया है। और बहुत सारे क्या है कि स्टार्टिंग से ही बच्चा यदि बेस बनाना चाहता है तो उसके लिए हमने स्कूलिंग के तौर पर, स्कूलिंग लेवल पे हमने इम्पैक्ट एकेडमी ऑनलाइन स्कूल के नाम से हमारा चैनल है, जिसमें हम आठवीं, नौवीं और दसवीं की क्लास डालते रहते हैं, जिसमें अभी सोशल साइंस की हमने क्लास डालना शुरू की है।
हम्म, हम्म।
ठीक है, यदि कोई भी बच्चा यूपीएससी का तैयारी करना चाहता तो और एनसीईआरटी की उसमें तैयारी करना चाहता है, वो यहाँ से भी जुड़ सकता है, इम्पैक्ट एकेडमी ऑनलाइन स्कूल से भी जुड़ सकता है।
लगभग लगभग सारी गवर्नमेंट जॉब ही बाकी थे तैयारी करवाओ।
हाँ बिल्कुल, हम सभी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करवाते हैं उसमें।
इम्पैक्ट एकेडमी है बस शिक्षक दिवस पर क्या कर रही है?
शिक्षक दिवस पे हमने प्ले स्टोर पर इम्पैक्ट एकेडमी की ऐप लॉन्च करेंगे, उसमें सभी टाइप की गवर्नमेंट जॉब की बच्चा तैयारी कर सकता है।
हम्म, हम्म,
उसमें army, air force, navy, SSC GD, HSSC के कोर्स अभी लॉन्च करेंगे स्टार्टिंग में हम।
जी जी।
और उसमें बच्चा जैसे निःशुल्क करंट अफेयर की वीडियो मिलेगी बच्चे को, और साथ ही साथ टेस्ट भी ज्वाइन कर सकता है। और जैसे जो बच्चा पेड कोर्स होंगे वो बहुत ही कम फीस में, रिलायबल फीस में बच्चा वहाँ से कोर्स ज्वाइन कर सकता है। उसमें लाइव क्लासेस भी होंगी और कोर्स जो होंगे रिकॉर्डेड क्लासेस के भी कोर्स होंगे और लाइव के भी कोर्स होंगे। और एक विशेष इसमें हमने किया है कि उसमें बच्चा सब्जेक्ट वाइज डाउट ले सकता है।
जड़े तक आपा सुना हाँ तो यह लगा है कि भाई आर्मी में, नेवी, एयरफोर्स में ही जो पिसा दे की लग जाए, कोई लाख दे, कोई दो लाख दे, तो इनमें कत्ती के सही बात है या?
देखो ये बिल्कुल ही झूठ है, ये मतलब एक कोरा झूठ है बिल्कुल, क्योंकि आर्मी में एक परसेंट भी पैसा नहीं चलता।
हम्म।
क्योंकि जब अपने देश की ही डिफेंस यदि बिकने लग गई तो फिर तो तालिबान ही आ जाएंगे और वो खरीद के अपना कब्जा भी कर सकते हैं। तो मगर आर्मी में एक परसेंट भी पैसा नहीं चलता, खास बात यही है। क्योंकि हमारे तो देखा जाए तो कोई रिलेटिव भी आर्मी में नहीं है और बहुत सारे बच्चे आर्मी में गए हैं, सिर्फ एक विश्वास के साथ गए हैं कि बच्चों ने मेहनत की, हमने मेहनत करवाई बच्चों के साथ और बच्चा आराम से लगा है।
सर जो ये फोटो लगा रखी ही, कितनी फोटो लगा रखी, लगभग हम बच्चा पचास का समथिंग बच्चा ही आपको के राज है?
पचास नहीं है, ये देखोगे ना आप, इसको ढंग से देखोगे, ये 122 तो आर्मी क्लर्क में लगे थे, ये hisar भर्ती का है जो 122 सिलेक्शन है।
हम्म। अच्छा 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 अच्छा।
हमारे पास नियर अबाउट 140 के आसपास विद्यार्थी थे।
और जीडी में एक सौ इकतीस लगे थे। तो एक ही भर्ती की बात बता रहा हूँ मैं आपको।
अच्छा, एक ही भर्ती का लगा रहे हैं।
हाँ, एक ही भर्ती का, ये तो hisar hisar का है। राजस्थान के बहुत सारे बच्चे लगते हैं, पंजाब के बहुत सारे बच्चे यहाँ से निकलते हैं, अलग अलग स्टेटों के बच्चे आते हैं। टेक्निकल में, नर्सिंग असिस्टेंट में बच्चा, मतलब एक ही वैकेंसी पे यहाँ से बच्चा लगा है, मतलब सिंगल वैकेंसी पे यहाँ से बच्चा लगा हुआ है। जैसे कई बार एक ही वैकेंसी आती है, नर्सिंग असिस्टेंट में बहुत कम वैकेंसी आती है, टेक्निकल में बहुत कम वैकेंसी आती है, ट्रेडमैन में बहुत कम वैकेंसी आती है। इम्पैक्ट की खास बात यही है कि इसने एक वैकेंसी पे बच्चा कामयाब किया है, एक वैकेंसी पे।
सर लास्ट में क्या संदेश देना चाहो हूँ?
देखो, मैं तो यही संदेश देना चाहता हूँ, यदि कोई बच्चा उसको ये लगता है कि मुझे गवर्नमेंट जॉब में जाना है तो एक बार ज़रूर विजिट करे एकेडमी में। यदि दूर से नहीं आ सकता तो वो ऑनलाइन ऐप के थ्रू जुड़ सकता हमसे। हमारी वेबसाइट भी है W W dot impact Haryana dot com, channel के माध्यम से जुड़ सकता है, इम्पैक्ट अकेडमी है, फेसबुक के माध्यम से भी जुड़ सकता है, टेलीग्राम चैनल के माध्यम से जुड़ सकता है। मतलब बहुत सारे सोशल जितने भी सोर्स हमारे इंस्टाग्राम है, ठीक है, ट्विटर है, वहाँ से बच्चा जुड़ सकता है।
काफ़ी सारा दर्शक ही वह देख रहे हैं, कई का माता पिता देख रहे हैं, कई कई बच्चा खुद देख रहे हैं, कई का रिलेशन वाला देख रहे हैं। तो इको एड्रेस है वो पूरा बताओ।
देखो, ये hisar में लोकल बस स्टैंड के पास गली नंबर दो हरियाणा में, रीशनगर गली नंबर दो में है ये, जिसमें अभी फ़िलहाल जैसे यहाँ है जो हमारा मेन ऑफिस hisar में ही है ये।
जी।
अभी जल्दी हम इसको बाहर, शहर से थोड़ा सा बाहर इसको शिफ्ट करेंगे। उसमें हम ग्राउंड भी वहीं होगा, हॉस्टल भी वहीं होगा, लाइब्रेरी भी वहीं होगी और टीचिंग का भी वही होगा। वो सिर्फ डिफेंस के लिए, एयरफोर्स, आर्मी, नेवी के लिए होगा स्टार्टिंग में, ठीक है। उसके बाद फिर और के लिए होगा। और यहाँ पे भी अपनी खुद की बिल्डिंग है दो तीन, जिसमें हम बच्चों को ऑफिस भी है और टीचिंग भी करवाते हैं। वो रहेगा अप डाउन के बच्चों के लिए। और जो बच्चा यहाँ पर बोर्डिंग करना चाहता है, रहना चाहता है, उसके लिए हम अलग से अपनी बिल्डिंग तैयार करेंगे। एक ही छत के नीचे सब कुछ होगा वो।
जैसे कि आज आप hisar के अंदर पहुंचे हाँ, इम्पैक्ट एकेडमी का अंदर जोगेंद्र सरू आप बात करी तो आपने जो खास आज बात हुई देखा तो काफ़ी सारा बच्चा ही झुंझुनू की आप बात कर लें, राजस्थान की बात कर लें तो जब पूरे इंडिया के अंदर ही देखा तो झुंझुनू को जब नाम आवा है तब मतलब काफ़ी सारा बच्चा ही वह फौज में लाग रहा भी ही, काफ़ी लोग लागे भी ही। और आज भी इतना जुनून है बच्चा में, युवा साथियों में कि वह फौज में जाना चाहे, कोई आर्मी में जाना चाहे है, कोई नेवी में, कोई एयरफोर्स में। तो अपनी खास मुलाकात हुई जोगेंद्र सरू और वह पूरी बात अपना ने बताई है कि भाई कई ऐसी बच्चों आवा है, कई अपन पढ़ाई हुआ है, कई के बाको चल रहा है। और जो इम्पैक्ट एकेडमी है एक अंदर की आप बात करा तो इतनो अच्छो काम चल रहा है, कोई भी हेरा फेरी कौन चल रहा है। जो बच्चों आगो और बच्चा में जुनून है और सर में इतनो जुनून है कि बच्चों एक बार आगो तो वो बच्चों पक्का सिलेक्शन होके जावेगो। तो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यो वीडियो ही ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, जितना हो सके उतना शेयर करो कि बच्चा ही भाई जो भर्ती आन लाग रही तो बच्चा जल्दी से जल्दी आवी और सरू बात करके और जल्दी से जल्दी आपकी पढ़ाई रनिंग जो भी आपको चल रहा है जल्दी से जल्दी ज्वाइन करी। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताऊंगा कि ये बारे में थारी की राय है। चैनल पर नया और चैनल ना सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब जरूर कर लियो। जय हिंद, जय झुंझुनू।